हेलो एवरीवन, जय Shri Krishna, welcome back to my channel. आपके अपने चैनल Rani Anil Shukla में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप सब कैसे हैं? आई होप सब अच्छे होंगे।
अभी
मैं बनाऊंगी आम का अचार। तो पाँच किलो कैरियाँ हैं, उसके हिसाब से मैंने राई ली है और यहाँ पर एक लीटर ऑयल है ये, तो इसको मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है और राई निकाली है। काली वाली जो सरसों रहती है वो भी निकाली है और मैं, मैंने मेथी और सौंफ को भून के रखा है। ये हींग को मैंने अभी इसमें पीस लिया है खलबट्टे में और यहाँ पर मैंने सारा सामान इकट्ठा कर लिया है। इसमें काली वाली राई को मैंने मिक्सी में दरदरा कर लिया था और पीली वाली सरसों रखी थी वो, हल्दी, लाल मिर्च और हींग। और मैंने जो लाल वाली सूखी मिर्च रहती हैं उनको जब ऑयल गर्म हो रहा था तो उनको तेल में से तल के निकाल लिया है। ये आम के अचार में डालने से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, मतलब इसमें जब रस भर जाता है, तेल भर जाता है और जो खट्टा रहता है तो बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पर मैंने दो पैकेट मार्केट के मंगा लिए हैं। ये एक लीटर, एक किलो मार्केट मार्केट का बनाया, बना बनाया जो मसाला आता है जिसमें नमक वमक सब मिला रहता है वो है। तो मैं यहाँ सभी को मिक्स कर लूँगी। और ये जब हम कैरियाँ लेकर आए थे तो मार्केट से बिना कटी हुई लेकर आए थे, इनने काट दिए और पापा जी ने इसके, इसको पहुँच के यहाँ पर फैला दिए हैं। और अब मैं यहाँ पर ऑयल गरम कर लाई थी, जब थोड़ा हल्का ठंडा हो गया है तब हम इसको मसाले में मिलाएंगे। अगर हम अगर हम इसको तुरंत एकदम गरम गरम डाल देंगे तो इससे राई जल जाती है, तो थोड़ा सा जब ठंडा हो जाए, हल्का सा ठंडा हो जाए उस टाइम डालना है ना। और इसको मैं सबको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। जो मैंने प्लेट में मसाला अलग निकाल के रखा है वो मैंने बिना मिर्च का डाला है, मतलब उसमें मिर्च मिक्स नहीं है। तो जो थोड़ा सा ऑयल बचा है वो मैं उसमें डाल दूँगी। अभी ये ऑयल कम है, लेकिन अभी दो तीन दिन के बाद मैं इसमें और ऑयल गर्म करके डाल दूँगी। बाद में ऑयल गर्म करने के बाद तो ठंडा करके फिर डालूँगी। अभी तो जिसमें हमारी राई जितनी में हमारी सरसों इसमें एब्जॉर्ब हो जाए उतना तेल डाला है मैंने। तो इसको अच्छे से मिक्स करूँगी और इसमें अभी नमक नहीं डाला है तो बाद में थोड़ा सा नमक और डाल दूँगी। और रात में ठंडा होने के बाद, मतलब ये आज दूसरे दिन सुबह का मॉर्निंग का ब्लॉग है। यहाँ पर मैं आज ककोरे की सब्ज़ी बना रही हूँ। रात में जब सरसों वो पूरा जो मिक्स अचार का मिक्सर था वो ठंडा हो गया था तो फिर मैंने जो कटी हुई कैरियाँ रखी थी वो डाल दी और उनको अभी भरा नहीं है। और रात में काफ़ी टाइम हो गया था तो मतलब ब्लॉग वो शूट नहीं कर पाई, मतलब किया तो था, पता नहीं कहाँ मिस हो गई वो वाली वीडियो, इसलिए तो मैं इसमें दिखा नहीं पाई हूँ। कल से तुम ही रह गए हाथ धोने के लिए वो चोर के ऊपर।
अरे मुझे क्यों नहीं उठाया?
हाँ तुमको उठाना तो तुम क्या करते?
मैं पुलिस को फोन लगा लेता।
अच्छा, कौन से नंबर पे डायल करती?
वन हंड्रेड।
हम्म, चलो जाओ जल्दी ब्रश करो।
और यहाँ पर आज मैं ककोरे की सब्ज़ी बना रही हूँ तो वो मैंने सब्ज़ी कट कर ली है। बाकी और मॉर्निंग के जो काम रहते हैं वो सब बाकी पूरे काम निपट गए हैं, झाड़ू पोंछा करना, क्लीनिंग हो गई है, डस्टिंग सब कुछ हो गया है, पूजन भी हो गई है, नहा धोकर मैंने पूजन कर ली है। और यहाँ पर अंश के स्कूल जाने का टाइम हो रहा है तो वो ककोरे की सब्ज़ी और रोटी ले जाएगा। तो यहाँ पर ये हम, मैं भी फ़र्स्ट टाइम लाई हूँ मतलब जो छोटे वाले ककोरे आते हैं वही वाली लेकर आती हूँ, ये पहली बार लेकर आई थी तो उनको मैंने पहले कट कर लिया। सब्ज़ी धुली हुई तो पहले से ही रखी थी, लेकिन मैंने कट कर लिया और काटने के बाद फिर से धो लूँगी। और यहाँ पर मैंने थोड़े से जीरा, राई, प्याज डाल देंगे। और जब तक मेरी प्या मतलब प्याज में कलर आएगा, गोल्डन ब्राउन होगी, तब तक मैं बाकी तैयारी कर लेती हूँ। कल रात में ही मैंने इस कढ़ाई में सर, सरसों का तेल ज़्यादा गर्म किया था मतलब एकदम उबाल दिया था तो कढ़ाई नीचे से थोड़ी सी जल गई और टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया था मतलब रात में ठंडा होते होते मसाले को साढ़े ग्यारह बज गए थे। फिर उसके बाद मैंने अचार को, कैरियों को सबको मिक्स किया। तो कढ़ाई का मान मतलब धोई तो है लेकिन अच्छे से नहीं धुल पाई है, इसलिए थोड़ा सा कढ़ाई को इग्नोर कीजिएगा। और यहाँ पर ये गोल्डन ब्राउन हो गई है तो, तो इसमें मैंने सारे मसाले डाल दूँगी। और जब तक मैंने बाकी की तैयारी भी कर ली है, जैसे अंश की बॉटल भरना, बीच में पानी आ गया था तो पीने का पानी भर लिया है, आटा लगा के रख लिया है। और अब हम इसमें मसाला डाल देंगे और इसका थोड़ा सा जब तक इसमें से तेल अलग नहीं हो जाए जब तक इसमें हम सब्ज़ी नहीं डालेंगे तो यहाँ पर मसाले से तेल अलग हो गया है। तो अब इसमें मैंने जो ककोरे कट करके रखे थे उनको डाल दूँगी और इन सबको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और नमक क्या मैं लास्ट में ही डालती हूँ कि <laughs> कभी कभार कम भी हो जाता है, जैसे पहले डाल दो तो जब पूरा सब्ज़ी मिक्स करने के बाद फिर उसमें नमक डाल दिया और अब मैं इसको ढक के रख दूँगी जब तक ये पकेगा और अंश तैयार हो गए हैं। तो उसके लिए मैंने ऑयल दूध गर्म कर दिया है। तो उसके लिए मैं ये प्रोटीन पाउडर देती हूँ। पहले तो उसको पीडियाश्योर और ये सब कुछ देती थी, लेकिन अभी बंद कर दिया, प्रोटीन पाउडर ही देती हूँ। तो उसके लिए यहाँ पर वो कुछ और खा के नहीं जाएगा तो मैंने कुछ बादाम और किशमिश निकाली है, उसको मैं देकर आ गई, देकर आ जाऊँगी, वो खा लेगा जब तक के लिए, उसके लिए मैं टिफ़िन के लिए रोटियाँ सेंक देती हूँ। पहली रोटी मैं गाय के लिए निकालती हूँ। वैसे तो मैं मतलब पहले तो ऐसा था कि मैं बिना नहाए चाय भी बना लेती थी, लेकिन जब से स्कूल जाने लगी हूँ तो पहले नहाती हूँ, उसके बाद ही किचन में आती हूँ काम करने के लिए। तो मैं गाय के लिए रोटी तो मैं पहले से ही निकालती हूँ तो अभी मैं गाय के लिए रोटी निकाल देती हूँ। और ये तवा जो आप देख रहे हैं, ये मेरे को सबसे अच्छा लगता है मतलब मेरे पास तीन चार तवे और हैं, लेकिन ये क्या मैं इसमें बहुत सालों से बना रही हूँ तो ये एकदम पतला हो गया और इसमें जल्दी फटाफट रोटी सिक जाती है। और यहाँ पर मैंने गाय की रोटी में पहले घी लगा दिया है और थोड़ी सी शक्कर रखने के बाद उसको मैं बाद में दे दूँगी। अभी तो गाय खड़ी ज़रूर है लेकिन मेरे पास अभी टाइम नहीं है तो पहले मैं अंश का कर देती हूँ, उसके बाद देने जाऊँगी गाय को रोटी।
और शनिवार के दिन मैं रोटी में घी लगाने के बाद उसमें थोड़ा सा गुड़ रखती हूँ। गुड़ के साथ अंश से खिलवाती हूँ गाय को। एक तो मतलब उसमें गाय को देने की आदत भी बन जाएगी और शनिवार के दिन गाय को गुड़ ज़रूर खिलाना चाहिए इसलिए। और यहाँ पर मैंने अंश का लंच पैक कर दिया है। बॉटल भी मैंने भर के रख दी है और यहाँ पर मैं टिश्यू पेपर ही रखती हूँ। मतलब जो और अब मैं टिफ़िन लगा देती हूँ फटाफट से। यहाँ पर अंश रेडी हो गए हैं और अपने वो
बिट्टू जल्दी पहन।
क्या पहनना है?
रेनकोट चाबी देना स्कूटी के अंदर से।
जल्दी करो बेटा, टाइम हो रहा है।
जाए अंदर रख।
वॉच मत देखो बार बार, पहले पहन लो उसको। लाओ हम पहना दें। बैग टांगो।
क्या गिर गया इसमें से? लो पकड़ो। पहनो। हाथ डालो।
मिल्क पी रहे हैं, ख़त्म फिनिश नहीं हुआ है। पहले ये पूरे रेडी हो जाते हैं, उसके बाद ही इनका कुछ खाना पीना चलता है। तो अभी इसके छाले ठीक हो गए हैं मतलब पहले ज़्यादा थे, अभी थोड़े से हैं, लेकिन ठीक हो गए हैं। तो अभी इसने बादाम और किशमिश खा ली और अभी ये स्कूल के लिए जा रहे हैं। तो अभी थोड़ा सा मौसम चेंज हो गया मतलब बारिश गिरने वाली है तो अभी देखना इसको मैं रैन रेन कोट भी अभी पहन नहीं पाता मतलब पहली बारी हमने इसको रेन कोट दिलाया है।
आज नहीं आए अभी।
इससे पहले ये बस से जाता था, स्कूल बस से, लेकिन इस बार नहीं लगाई है। तो अभी मैं इसको रेन रेन कोट पहना देती हूँ। और रेन कोट पहनने के बाद अंश बिल्कुल बेताल जैसे जैसे विक्रम बेताल की जो पहले हम लोग देखते थे टीवी में तो विक्रम बेताल जो थे, अंश बिल्कुल अभी आप देखिएगा, बिल्कुल बेताल की तरह लग रहे थे। तो मैंने यही बोला, अंश तुम बेताल की तरह लग रहे तो सब लोग हंसने लगे। तो ये देखिए आप, बिल्कुल लग रहा है ना बेताल की तरह। अंश के स्कूल जाने के बाद मैंने और रोटियाँ सेंकी मतलब इनके लिए नाश्ता के लिए तो अभी नमकीन रखा है तो ये वही करेंगे। पापा के लिए भी मैंने पराठा सेंक दिया है और रोटियाँ सारी सेक गई। यहाँ पर मैं क्लीनिंग कर लेती हूँ और फिर इसके बाद मैंने हाथ धो के आ गई हूँ तो अब चाय बनाऊँगी। चाय क्या पी तो थी लेकिन आराम से चाय नहीं पी पाते तो पीने जैसी नहीं लगती। मतलब मेरे को चाय की बहुत आदत है तो जल्दी जल्दी मैं चाय पीती तो थोड़ा सा लग रहा था तो पापा जी और मैं ये तो ज़्यादा चाय पी के लिए बना ले रही के लिए चाय बना रही हूँ। क्लीनिंग सारी हो गई, ये सारा कुछ काम हो गया है। और दाल चावल मैं आकर ही बनाऊँगी क्योंकि पापा जी एक बजे खाना खाते हैं। तो जब मैं स्कूल से आ जाऊँगी उसके बाद दाल चावल बना लेंगे। तो अभी सिर्फ़ सब्ज़ी रोटी बनी है तो इनका मैंने टिफ़िन पैक कर दिया और अपने लिए लंच रख लिया है। और यहाँ पर मैंने रात में दूध, जो दूध वाले भैया हमारे यहाँ आते हैं वो थोड़े से लेट आए थे तो रात में गर्म नहीं हुआ था तो मैं अभी उसके लिए गर्म कर दूँगी। और इसलिए भी गर्म नहीं करती हूँ क्योंकि मंडे तो मैं दूध निकाल के रख मतलब निकाल के रख लेती हूँ। और अभी सावन भी चल रहा है तो पूजन के लिए सोमवार सोमवार के हर दिन ही शंकर भगवान को कच्चा दूध चढ़ाना चाहिए तो मैंने कटोरी में दूध निकाल लिया है।
और जब तक चाय बनेगी, दूध गर्म होगा तो मैं मंदिर नहीं गई थी तो मैं पूजन की थाली लगा लेती हूँ, उसमें दूध, दही, शक्कर, जो भगवान को शंकर भोले बाबा को चढ़ता है तो मैं जब तक कि पूजन की तैयारी कर लेती हूँ और फिर यहाँ पर मंदिर से आने के बाद मैं स्कूल के लिए तैयार होंगी और फिर उसके बाद मैं आप सबसे आकर मिलूँगी। पूजन की थाली लग गई है और यहाँ पर चाय भी बनकर जब तक के तैयार हो गई है तो मैं चाय छान लेती हूँ। और इससे पहले मैंने जैसे ही अंश गए थे तो पराठा सेंकने के बाद मैंने पापा जी को भी दे दिया था। मतलब पौने आठ बजे तक कि पापा जी नाश्ता दे दो तो कर लेते हैं। तो पौने आठ बज गए थे तो मैंने नाश्ता दे दिया था और अभी चाय दे देती हूँ, चाय बना के। और हम मतलब ये तो नाश्ता करके जाते हैं लेकिन मैं तो नहीं करती हूँ, लंच स्कूल में ही करती हूँ। और इसके बाद मैं मंदिर जाती हूँ। और ऐसा नहीं है कि मैं बहुत जल्दी जल्दी से काम कर लेती हूँ। मैं मोबाइल इसमें वीडियो में स्पीड दो पर रखती हूँ क्योंकि अगर मैं धीरे धीरे आपको इतना बताऊँगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो स्पीड हमेशा दो पर रहती है। मतलब जहाँ ज़रूरी लगता है वहाँ पर मैं दो पर स्पीड रखती हूँ। तो इतना जल्दी, इतना फास्ट काम मैं भी नहीं कर पाती हूँ, कर लेती हूँ लेकिन इतना जल्दी नहीं कर पाती हूँ। और फिर मैं मॉर्निंग में जल्दी उठ जाती हूँ तो जैसे जल्दी उठ जाती हूँ तो अपने आधे से ज़्यादा काम जल्दी फटाफट से निपट जाती हूँ और थोड़ा फ्री भी हो जाते हैं मतलब टाइम। तो यहाँ पर मैंने दूध को अच्छे से उबलने दिया है और ये दूध चाय पीने से पहले पहले गर्म पानी पीते हैं तो मैं इनके लिए एक गिलास गर्म पानी करके देकर आ जाती हूँ। पापा जी के लिए चाय और इनके लिए गर्म पानी के साथ चाय दूँगी और मैं अपनी चाय पी लेती हूँ। आ जाइए आप सब भी चाय पी लीजिए। और आज यहीं पर मैं अपने ब्लॉग का एंड करती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर आपको मेरा ब्लॉग पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए।